नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं यूट्यूब चैनल everything hindi पर आपका। दोस्तों आज हम आपसे बात करने वाले wazirx के बारे में कि wazirx काफ़ी सारे कॉइन इसके बाद आए और फिर आगे बढ़कर चले गए, लेकिन wazirx एक बार अपनी स्पाइक लेने के बाद, एक बार अपनी ऑल टाइम हाई अचीव करने के बाद तब से डाउन ट्रेंड की तरफ ही चल रहा है। उसके बाद एवलांच बढ़ा, उसके बाद सोलाना बढ़ा, उसके बाद बहुत सारे और कॉइन बढ़े, बिटकॉइन बढ़ा, इथेरियम बढ़ा, सब कुछ बढ़ा, लेकिन wazirx एकदम टस से मस नहीं हो रहा है, एकदम बढ़ने का नाम नहीं ले रहा है। तो काफ़ी सारे लोग इसको लेकर चिंता में हैं। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे क्या wazirx में अभी भी पोटेंशियल बाकी है या नहीं। तो दोस्तों मैं हूं अजय और आज हम आपसे बात करने वाले हैं wrx token के बारे में। तो wrx token के बारे में पूरी डिटेल में बात करेंगे और उसके लिए अभी हम शुरुआत से बात करते हैं कि wrx की शुरुआत कहाँ से हुई थी। इसकी शुरुआत हुई थी 2020 फरवरी से और उससे पहले इसकी शुरुआत हो चुकी थी इसके एक्सचेंज की 2017 से तकरीबन इसकी शुरुआत जो निश्चल शेट्टी इनके जो फाउंडर हैं इस एक्सचेंज के, उन्होंने अपने आर्टिकल में एक लिख रखा है कि उन्होंने 2009 से ही बिटकॉइन को काफ़ी ज़्यादा अटेंशन दिया। 2012 से उन्होंने उसकी माइनिंग का वगैरह शुरू किया और काफ़ी सारा समय अपना वो क्रिप्टो करेंसी में देते देते 2017 जब आया तो उस समय काफ़ी पैनिक की सिचुएशन हुई थी, क्योंकि 2017 में मार्केट एकदम से पहली बार क्रैश हुई थी और काफ़ी सारे लोग उस समय उसको अट्रैक्ट हुए थे क्योंकि अच्छा खासा स्पाइक ले रहा था मार्केट और उस स्पाइक के साथ अच्छा खासा क्रैश हुआ था। तो उसी समय लोगों को एक अच्छा अनुभव भी हुआ था और साथ ही साथ एक बुरा अनुभव भी हुआ था कि नहीं, क्रिप्टो करेंसी बुरी है। कई सारे एक्सचेंज उस समय बंद भी हुए थे, लेकिन wazirx उस समय ये डिसाइड किया था कि अब हम अपनी मार इंडियन मार्केट में कदम रखेंगे। इंडियन मार्केट में उन्होंने एक अच्छी मजबूत शुरुआत करी और धीरे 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 करते करते आज की तारीख में एक इंडियन में नंबर वन एक्सचेंज हो चुका है wazirx। उसके बाद 20 आते आते 20 फरवरी को उन्होंने अपना एक यूटिलिटी टोकन यानी कि एक्सचेंज को जो सपोर्ट करेगा, एक्सचेंज की जो बैकबोन बन सकता है, वो अपना टोकन स्टार्ट किया जिसका नाम है wazirx। wazirx जिसकी टोटल सप्लाई वन बिलियन है, यानी कि अच्छी खासी इसकी सप्लाई है और आज की तारीख में तकरीबन 40 परसेंट मार्केट में ये सर्कुलेट हो चुका है। wazirx का जो इन्होंने यूज़ डाला था वो ये डाला था कि जो आप ट्रेडिंग करेंगे तो उस ट्रेडिंग की फ़ीस के रूप में पहले फर्स्ट ईयर में 50 परसेंट आपको ट्रेडिंग में डिस्काउंट मिलेगा, उसके नेक्स्ट ईयर 25 परसेंट, उसके नेक्स्ट ईयर उसका तकरीबन आधा यानी साढ़े बारह परसेंट और उसके नेक्स्ट ईयर यानी सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट। चार सालों तक अगर आपके पास wazirx होल्ड है तो ट्रेडिंग फ़ीस में आपको डिस्काउंट मिलेगा। उसके बाद कुछ और फीचर्स हैं जो wazirx को इंपॉर्टेंट बनाते हैं, wazirx को प्राइस में अप्रिसिएशन करने के लिए बनाया गया, जिसमें कि एक है सबसे पहला वो है बर्न का फीचर। wazirx में बर्न का फीचर डाला गया, टोटल सप्लाई इनकी वन बिलियन है और उसका टेन परसेंट यानी हंड्रेड मिलियन सप्लाई को इनको बर्न करना है। वो बर्न होती रहेगी हर क्वार्टर पे, हर तीन महीने पर इनकी वो जो सप्लाई है उसका बर्न होता रहेगा जिस हिसाब से उस क्वार्टर में प्रॉफिट होता है। तो अभी जो पिछली रिसेंट जो बर्न हुई थी उनसे आप अंदाज़ा लगाइए कि इन्होंने किस हिसाब से बर्न किया था। तो रिसेंट इन्होंने सबसे पहला जो बर्न किया था वो किया था तकरीबन आठ लाख तैंतीस हज़ार और उसके बाद किया था थर्टी थ्री लाख, उसके बाद किया था सिक्सटी फाइव लाख, उसके बाद किया था सिक्सटी फाइव लाख। यानी कि अगर हम इसके जो अभी जो सेकंड लास्ट जो किया था 65 लाख किया था, उसके बाद 37 यानी हाफ किया था इस बार, और उससे पहले जस्ट डबल था। तो उसकी वजह से आप यहाँ पर अंतर देखिए, यहाँ पर जो ये स्पाइक जो मिला है वो स्पाइक मिलने की वजह यही थी कि पिछली बार इन्होंने डबल किया था इस बार से। तो इस बार जो बर्न हुआ था कब हुआ कब पता ही नहीं चला, क्योंकि मार्केट भी डाउन रही और कुछ खास ऐसा इम्पैक्ट भी नहीं पड़ा ना टोकन पर। तो इसलिए वो जो अभी जो बर्न हुआ था वो ठीक है, स्टेबिलिटी की तरफ पे काम आया, लेकिन कोई अच्छा स्पाइक नहीं मिला है wazirx token को। उसके बाद नेक्स्ट इनका जो प्राइस इम्पैक्ट डालता है, दूसरा जो पॉइंट है वो एनएफटी, जो अभी रिसेंटली इन्होंने लॉन्च किया है। और उसमें ख़ास बात यह है कि जो भी क्रिएटर हैं वो इस पर अपनी अपनी एनएफटी अपलोड कर सकते हैं। आज की तारीख में ये नॉर्मल हो चुका है। इसमें अगर आप लोग एनएफटी के क्रिएटर हैं तो इसमें आ सकते हैं। काफ़ी सारे इंस्टाग्राम के अगर आप प्रोफाइल चेक करेंगे क्रिएटर पर तो काफ़ी सारे इंस्टाग्राम के जो भी वेरीफाइड लोग हैं वो सब आए हुए हैं। बहुत सारे लोग हैं जो पेंटिंग में या एनएफटी में एनिमेशन में क्रिएटर हैं, वो सब इस पर अपनी एनएफटी को अपलोड कर रहे हैं। और अभी धीरे धीरे, क्योंकि स्टार्टिंग फेज़ है तो अभी इतना ज़्यादा लोग हाइप तो नहीं है, लेकिन हाँ स्टार्टिंग हो चुकी है। तो इस कारण से, क्योंकि ये सारी चीज़ें वज़ीरएक्स के ही प्लेटफॉर्म पर हैं और वज़ीरएक्स की ही यूटिलिटी टोकन यूज़ करके आप उसको बाय, सेल, अपलोड, ये सारी चीज़ें वज़ीरएक्स के टोकन को ही यूज़ करके कर सकते हैं। नेक्स्ट जो इनका टोकन को अप करने का तरीका है वो ये है कि अगर वज़ीरएक्स पे कोई भी टोकन लिस्ट करना है तो उसके लिए जो फीस पेमेंट करनी है वो करनी है आपको wazirx token में। तो ये एक इनका अच्छा फीचर है। उसके बाद नेक्स्ट वज़ीरएक्स को बढ़ाने के लिए इन्होंने एक प्लान किया है कि जो अगर आप किसी को वज़ीरएक्स को रेफ़र करेंगे तो वो भी जो आपको रिवॉर्ड मिलेगा वो भी wazirx token में मिलेगा। तो वज़ीरएक्स अगर मिलेगा तो वज़ीरएक्स और आप सेल करेंगे, बाय करेंगे तो उसका लिक्विड, उसका वॉल्यूम बढ़ेगा। उसके बाद एक और यूज़ है, लास्ट यूज़ है, जिसमें कि अगर आप वज़ीरएक्स की माइनिंग करना चाहें, अभी आज की तारीख में तो ये चीज़ पॉसिबल नहीं है, लेकिन जब ये टोकन नया नया स्टार्टिंग आया था तब वज़ीरएक्स ने इसका एक ऐसा ऐसा ऑप्शन डाला था कि जिसमें कि आप इसकी माइनिंग कर सकते थे। माइनिंग नहीं, मतलब एक माइनिंग का नाम दिया गया था क्योंकि ये ऑलरेडी टोकन अपना प्रूफ ऑफ स्टेक पर है, तो इस कारण से इसको ऑलरेडी ये सारा माइन है, तो इसको सिर्फ वो रिवॉर्ड के तौर पर देते हैं, जैसे एयर ड्रॉप के तौर पर देते हैं, तो उसको एक नाम दिया गया था माइनिंग। उस तरीके से आप माइनिंग कर सकते थे कुछ समय तक शुरुआत में, लेकिन अभी वो चीज़ बंद है। हो सकता है भविष्य में ये चीज़ खोली जाए। तो अभी ये सारे इसके टोकन को एप्रिसिएशन के लिए इन्होंने ऑप्शन डाले हैं। बाकी एक्सचेंज पर तो इसका यूज़ है ही है कि इसके आप इस, इस टोकन से आप कोई भी कॉइन को बाय कर सकते हैं, उसमें आपको ट्रेडिंग फीस नहीं। अब बात करते हैं इस वीडियो के स्पॉन्सर के बारे में, जो कि है वियोनो टेक्नोलॉजीज़। और ये है वियोनो टेक्नोलॉजीज़, आ, मतलब इनका काम ये है कि आपकी जो क्रिप्टो करेंसी है उसको ये एज अ स्टेकिंग पर लगाते हैं और उसमें फिर आपको उसके बाद फिर आपको रिवॉर्ड देते हैं। और स्टेकिंग का जो रिवॉर्ड है वो किस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं, कैलकुलेट इनकम पर जाकर।
और यहाँ पर अगर हम सिर्फ सौ डॉलर अगर लगाते हैं एक हफ्ते के लिए तो रिटर्न में आपको 4.2 डॉलर एक्स्ट्रा मिलेगा। इसी तरह जितना भी मल्टीपल में आप चाहें उतना करके देख सकते हैं। और इस वी एन ओ टेक्नोलॉजीज़ का यूज़ सिर्फ ये है कि आप इस पर स्टेकिंग कर सकते हैं, ये एक्सचेंज नहीं है, इसमें आप एज अ स्टेकिंग के तौर पे कर सकते हैं। तो यहाँ पर जाके अपना अकाउंट खोल सकते हैं और हमारा जो अकाउंट है वो यहाँ पर दिख रहा है। इसमें अभी जो अवेलेबल फंड है वो तेईस तकरीबन दो हज़ार तीन सौ डॉलर है और हमने अभी एक्टिव डिपॉजिट हमारा छब्बीस सौ डॉलर है। तो अब यहाँ पर अगर ऐड करना है बैलेंस, कैसे ऐड करना है, ऐड बैलेंस पर जाएंगे और चूज़ डिपॉजिट मेथड पर जाएंगे और यहाँ पर कोई भी क्रिप्टो करेंसी जो भी आप इसमें ऐड करना चाहें वो यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, कोई भी अपना टोकन। और अब यहाँ से जो भी आपको स्टेकिंग पर लगाना है, अब इस मेथड पर लगाना है डेली 0.6 मेथड पर, या इस मेथड पर लगाना है फॉर मंथ के लिए, एक हफ्ते के लिए, एक वीक के लिए, तीन महीने के लिए, जिस भी मेथड पर लगाएंगे उस हिसाब से आपको रिटर्न मिलेगा। तो अभी हम सिर्फ टेस्ट करने के लिए एक हफ्ते के लिए जाते हैं और यहाँ पर जो भी हमारा डॉलर है उसमें से सिर्फ फिफ्टी डॉलर लगा कर देखता हूँ। क्रिएट डिपॉजिट करेंगे तो हमारा ये सक्सेसफुली डिपॉजिट हो गया और वो दिखेगा कहाँ पर क्या क्या हमारी डिपॉजिट हैं, तो वो हमारा दिखेगा योर डिपॉजिट में। ये सात दिन के बाद हमारा विड्रॉल होगा। इसका टाइम लिमिट ये चल रहा है, अभी हंड्रेड डॉलर उसके पहले किया है और उससे पहले ये किया है ये न, और इसमें हमारा नब्बे दिनों के लिए है, जो कि नब्बे दिनों के बाद पूरा विद जो भी इसके इसका इंटरेस्ट होगा उसके साथ हमको विड्रॉल मिल जाएगा। अब ये सारा विड्रॉल अब देखिए कुछ हमारे लगभग लगभग कंप्लीट हुए हैं, तकरीबन चार हज़ार एक सौ डॉलर जमा किया तो ये मिला है। इस हिसाब से मतलब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो आप जमा करेंगे उसका उतने समय के बाद से रिटर्न मिलता है। अब अगर विड्रॉल करना है तो यहाँ पर जाके आप क्रिएट विड्रॉल रिक्वेस्ट पर जाएंगे और यहाँ पर अपना क्रिएट विड्रॉल रिक्वेस्ट करेंगे। जो भी आपको विड्रॉल लगाना है हंड्रेड डॉलर या जो भी आपको विड्रॉल लगाना है, उसके बाद एड्रेस डालना है और फिर विड्रॉल दबा देना है। तकरीबन चौबीस घंटे में आपका विड्रॉल हो जाएगा। तो अगर आप इसमें कुछ भी लगाना चाहते हैं तो थोड़ा सा अपना सर्च रिसर्च ज़रूर कीजिए। ये एक नई वेबसाइट है तो इसको आप जा सकते हैं, देख सकते हैं, एक्सप्लोर कर सकते हैं। और अगर कुछ भी लगाना है तो कुछ थोड़ा सा अमाउंट आप लगा के इसमें टेस्टिंग के तौर पर देख सकते हैं। उसके बाद कुछ कंट्रोवर्सी भी वज़ीरएक्स के साथ रही, जिसमें सबसे पहली कंट्रोवर्सी तो यही होती है कि जब कभी भी इंडिया के आ, कोई ऐसी न्यूज़ आती कि इंडिया में क्रिप्टो करेंसी का कोई नियम आना है, और जैसे ही इतनी न्यूज़ आती कि हाँ कोई एक क्रिप्टो करेंसी के बारे में इंडिया अपडेट देना चाहती है, तो तुरंत वज़ीरएक्स के प्राइस में फ्लक्चुएशन होना चालू हो जाती है कि जैसे ही अगर वो पॉजिटिव न्यूज़ है तो वज़ीरएक्स का प्राइस अप जाता है और अगर निगेटिव है तो वो डाउन जाने लगता है। उसके बाद एक हाल ही में ईडी की न्यूज़ आई थी जून या जुलाई में शायद, तो उसमें वज़ीरएक्स को अच्छा खासा डेंट लगा था वज़ीरएक्स की गुडविल पर। और उसके बाद वज़ीरएक्स के टोकन का प्राइस तो कुछ कम हुआ ही हुआ, और वज़ीरएक्स को एक ईडी ने ये नोटिस दिया था कि आपका जो ट्रांजैक्शन है आपके वैलेट पर जाता है और उसके बाद इंटरनेशनल मतलब कि सीधे सीधे चाइना चला जाता है, यानी कि Binance के एक्सचेंज पर चला जाता है। तो ये सारे इश्यूज़ हुए जिसके बाद उन्होंने अपना रिस्पांस दिया और सारी चीज़ें क्लैरिफाई करी और उसके बाद अभी तक का सब कुछ बिल्कुल नॉर्मल ऐसा लग रहा है, क्योंकि पब्लिकली ईडी ने कोई लेटर नहीं जारी किया वज़ीरएक्स को, उसके बाद सभी चीज़ें नॉर्मल सी नज़र आने लगी हैं अभी तक। तो ये सारी चीज़ कंट्रोवर्सी तो वज़ीरएक्स के साथ है ही है। और बाकी क्योंकि देखिए एक्सचेंज बड़ा है तो छोटे मोटे इश्यूज़ जो डिपॉजिट और विड्रॉल के तब तक तो आते ही रहेंगे जब तक इंडिया में पूरी तरीके से लीगल नहीं हो जाता। हाँ, वज़ीरएक्स ने बहुत सारे और पैटर्न अपने चालू कर रखे हैं, लेकिन ये सारे पैटर्न इनफ नहीं, क्योंकि वज़ीरएक्स पर बहुत सारा लोड है और इस कारण से वज़ीरएक्स आए दिन कुछ ना कुछ उसमें इश्यूज़ लगे रहते हैं। हम सब की कुछ ना कुछ छोटी छोटी इश्यूज़ हैं, मैं जानता हूँ सबके साथ इश्यूज़ हैं डिपॉजिट के, विड्रॉल के और बहुत सारे और इशू हैं जो कि वज़ीरएक्स शायद संभालना नहीं चाहता या संभाल नहीं पा रहा है, क्योंकि अगर सब कुछ आपके पास तो कुछ उसको मैनेज कीजिए, क्योंकि ऑडियंस को end of the day service ही चाहिए। और अब लास्ट में बात कर लेते हैं wazirx token की। इसके में मेरा क्या ओपिनियन है कि क्यों ये अभी तक नहीं बढ़ रहा। देखिए, इस wazirx token के साथ कोई ऐसा ये कॉइन तो है नहीं कि इनकी खुद की ब्लॉकचेन है और इस पर बहुत सारे नए नए प्लेटफॉर्म आएंगे, तो ऐसा नहीं है। इनका यूज़ केस जितना था वो मैंने बताया अभी, लिमिटेड यूज़ केस है, तो उस हिसाब से ये पोटेंशियल है। बाकी अब अगर कुछ लोगों ने इसको हाई पर बाय किया और वो लोग अभी तक होल्ड कर रहे हैं तो उन लोगों के लिए मैं यही बताना चाहता हूँ, नेक्स्ट ये जो अक्टूबर आने वाला है इसमें इसका बर्न इवेंट फिर से आएगा, क्योंकि ये तीन महीना फिर से होने वाला है। तो हर तीन महीने पर इवेंट जब बर्न का आएगा तो प्राइस में कुछ एप्रिसिएशन आपको मिलेगा और कम से कम कुछ राहत तो ज़रूर देखने को मिलेगी। बाकी अगर चार्ट पैटर्न की बात किया जाए तो उसमें अभी ये डाउन ट्रेंड की तरफ चल रहा है और उसके बाद जब ये अपना ब्रेकआउट देगा तो पॉजिटिव की तरह की तरफ ही ब्रेकआउट देगा। तो इसके लिए आपको अगर आपके पास होल्डिंग में है, आपका आपके पोर्टफोलियो में है, तो इसको होल्ड करने में ही भलाई है और अभी सेल करने में कोई सही समय नहीं, क्योंकि इस समय काफ़ी ज़्यादा डाउन चल रहा है और मार्केट पूरी ऑल ओवर क्रिप्टो की डाउन चल रही है। तो ये भी एक बड़ा इम्पैक्ट है जो कि वज़ीरएक्स को डाउन लेकर जा रहा है। उसके बाद बाकी क्योंकि एक्सचेंज का टोकन है तो आने वाले समय में हाँ कुछ अच्छा रिस्पॉन्स भी देखने को आपको मिल सकता है। तो दोस्तों ये थी छोटी सी वीडियो, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.